हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। RSMSSB STENOGRAPHER EXAM 2021 से जुड़ी आज हम चर्चा करने वाले हैं। 40% किस कैटेगरी के लिए ज़रूरी है और 36% का क्या मामला है, तो इसी से रिलेटेड आज हम चर्चा करने वाले हैं, इसीलिए आप ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आपके सारे जो डाउट्स है कि 40% और 36% से रिलेटेड वो सारे क्लियर हो जाएंगे, इसीलिए आप ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे Detail Wali Study इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि एजुकेशन रिलेटेड एंड अपडेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, हम आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन ही देते हैं, इसीलिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहिएगा। तो दोस्तों, आप ये नोटिफिकेशन अगर अच्छे से पढ़ेंगे, आपका जो दिया गया है ऑफिशियली, तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो एक बार हम इस नोटिफिकेशन में जो दिया गया है उसे अच्छे से समझेंगे तो हमारे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि आपका एग्ज़ाम है वो फ़ेज़ वन और फ़ेज़ टू में होना है। फ़ेज़ वन तो आपका अभी हो ही गया है, जिसमें कि दो क्वेश्चन, क्वेश्चन पेपर्स थे, सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान, राजस्थान का सामान्य ज्ञान और दूसरा था सामान्य हिंदी और अंग्रेजी। तीन तीन घंटे का आपको अवधि था और टोटल मार्क्स थे आपको सौ सौ मिला के दो सौ। हाँ दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें कमेंट करके बता रहे थे कि मैम हमारा क्वेश्चन पेपर तो दो सौ मार्क का नहीं था, तीन सौ मार्क का था। तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ दोस्तों, टोटल आपके मार्क्स जो है वो है सौ सौ मिला के दो सौ और टोटल क्वेश्चंस थे आपके वो थे तीन सौ। पहले क्वेश्चन पेपर में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन थे, दूसरे क्वेश्चन पेपर में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन थे और दोनों मिला के टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके हैं तीन सौ और टोटल मार्क्स अगर दोनों मिलाए हम तो दो सौ, तो टोटल दो सौ मार्क का आपका क्वेश्चन पेपर था। तो इस तरह से फेज़ वन था। अब, अब फेज़ टू जो होगा आपका वो होगा, अ, शॉर्ट हैंड स्किल टेस्ट, जिसमें कि आपको पता है आपको आपका सबसे बेस्ट देना है, अच्छे से तैयारी करके आप जाइएगा। तो अब इस स्पष्टीकरण को अगर हम अच्छे से पढ़ेंगे तो हमारा फोर्टी परसेंट और थर्टी सिक्स परसेंट का जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। तो इसमें तीसरा पॉइंट दिया गया है, इसमें हम देखिए कि ऐसे समस्त अभ्यर्थियों को जो फेज़ वन की परीक्षा के प्रत्येक प्रश्न पत्र के न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करते हैं और कुल इतने प्रतिशत अंक प्राप्त करते हैं जो भर्ती एजेंसी द्वारा संख्या को इष्टतम स्तर तक निबंधित करने के लिए नियत किए जावे, फ़ेज़ टू में प्रवेश दिया जा सकेगा। तो आप अच्छे से अभी ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आपको मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क लाने ही हैं दोनों क्वेश्चन पेपर में। यानी कि आपका पहला क्वेश्चन पेपर है उसके, उसमें आपका टोटल मार्क्स है सौ, दूसरे क्वेश्चन में भी टोटल मार्क्स है सौ। तो इन दोनों में आपको मिनिमम फोर्टी परसेंट, मिनिमम चालीस परसेंट परसेंट लाने ही हैं। यानी कि अगर सौ का हम चालीस प्रतिशत निकालेंगे तो आपको मिनिमम चालीस मार्क्स तो दोनों पेपर में लाने ही हैं। यानी कि चालीस मार्क आपको सामान्य ज्ञान और दैनिक विज्ञान, राजस्थान का सामान्य ज्ञान में लाने हैं और सामान्य हिंदी अंग्रेजी में भी आपको चालीस लाने हैं। तो अगर आप सोच रहे हो कि आपको फॉर एग्जांपल दूसरा वाला जो पेपर है सामान्य हिंदी और अंग्रेज़ी का, ये आपको बहुत ही अच्छा गया है और इसमें आपको शायद आपको, आप सोच रहे हो आपको मिलेंगे चालीस से बहुत ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, एटी मिलेंगे या फिर एटी फाइव मिलेंगे। बट अगर आपका पहला वाला जो क्वेश्चन पेपर है सामान्य ज्ञान और दैनिक विज्ञान, इसमें अगर आप मिनिमम चालीस मार्क लाओगे नहीं, आपको तीस हो रहे हैं या थर्टी फाइव हो रहे हैं, तो आप आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। यानी कि आपको दोनों में चालीस चालीस तो लाने ही हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आपको कितने भी मिले वो तो अच्छा ही है, लेकिन कम से कम आपको चालीस प्रतिशत लाने ही हैं। साथ ही दोनों में चालीस प्रतिशत लाने हैं, साथ ही आपका जो कट ऑफ निर्धारित की जाएगी, जो कि हमने अनुमान लगाया है, प्रॉपर नहीं है दोस्तों, लेकिन प्रॉपर जो भी कट ऑफ होगी तो मिनिमम है चालीस प्रतिशत प्लस आपकी जो कट ऑफ निर्धारित होगी वो दोनों मिला के अगर आप क्लियर करोगे तब जाके आपका फेज़ वन क्लियर हो पाएगा। फेज़ टू के लिए शॉर्ट हैंड के लिए तब आपको बुलाया जाएगा। तो इस तरह से आपको मिनिमम चालीस प्रतिशत तो फेज़ वन में क्लियर करना ही है और प्लस जो आपकी कट ऑफ निर्धारित की जाएगी वो अगर आप क्लियर करोगे तो आपका सिलेक्शन फेज़ टू के लिए यानी कि शॉर्ट हैंड के लिए स्किल टेस्ट के लिए हो पाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें कि नीचे क्या दिया गया है, तो ऐसे हाँ यहाँ पे दिया गया है कि फेज़ वन के प्रत्येक प्रश्न पत्र के न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंक और फेज़ टू के प्रत्येक प्रश्न के पत्र के न्यूनतम थर्टी सिक्स प्रतिशत अंक प्राप्त करने में असफल रहा हो। हाँ, यानी कि दोस्तों अगर आप फेज़ वन अच्छे से क्लियर कर लेते हो, यहाँ पे जो कट ऑफ निर्धारित की गई वो भी आपने अच्छे से क्लियर कर दी, साथ में आपके फोर्टी फोर्टी परसेंट भी आपने यहाँ दोनों में मिला लिए, लेकिन अगर आप फेज़ टू में थर्टी सिक्स परसेंट नहीं लाओगे, थर्टी सिक्स परसेंट मिनिमम आपको फेज़ टू के लिए रखा गया है क्राइटेरिया, तो फेज़ टू में अगर आप थर्टी सिक्स परसेंट मिनिमम नहीं लाओगे तो भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो इस तरह से आपको फेज़ टू में तो फोर्टी परसेंट मिनिमम लाने हैं और थर्टी सिक्स परसेंट का क्राइटेरिया फेज़ टू के लिए है, तो तभी जाके आपका टोटल सिलेक्शन हो पाएगा।
तथापि, लेकिन यहाँ पे दिया गया है तथापि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति प्रवर्ग के अभ्यर्थी को प्रत्येक फेज के प्रश्न पत्र के न्यूनतम अंकों में पाँच प्रतिशत तक शिथिलीकरण उपलब्ध होगा। तो सिर्फ पाँच प्रतिशत तक शिथिलीकरण इनको ही उपलब्ध होगा, बाकी के लिए नहीं है। तो इस तरह से ये टोटल है कि आपका मिनिमम फोर्टी परसेंट फेज़ वन के लिए क्राइटेरिया है, पर हाँ फेज़ वन में अगर आप अच्छे से क्लियर करते हो तो मिनिमम थर्टी सिक्स परसेंट आपका फ़ेज़ टू का क्राइटेरिया है, जो कि आपको बहुत ही अच्छे से फ़ेज़ टू क्लियर करना है। अच्छे से तैयारी करके जाइएगा और आप आपकी तैयारी में लग जाइएगा दोस्तों। अगर आपको लग रहा है कि आप फ़ेज़ टू क्लियर कर रहे हो तो अभी से आप फ़ेज़ टू की तैयारी कर दीजिएगा। तो यही थी दोस्तों आज की जानकारी। और अगर आपको और कोई भी डाउट हो इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड और तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपको बताने की कोशिश ज़रूर करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.